हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Edupharmacy में। दोस्तों आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं CC-RICH tablet का, तो चलिए वीडियो हम शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें इसके पैक के price के बारे में, तो दोस्तों आप अगर इसकी टेन टैबलेट की एक स्ट्रिप पूरी लेना चाहते हैं तो इसकी जो मार्केट वैल्यू है वो है एक सौ उनतीस रुपये, वन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में यहाँ आपको आसपास के किसी मेडिकल स्टोर पर मिल जाती है। अगर दोस्तों आपको इस नाम से नहीं मिलती है तो आप इसके कंटेंट्स के ज़रिए भी इसे परचेस कर सकते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं कि इस दवा का कार्य क्या होता है और इसके इस्तेमाल क्या होता है। तो दोस्तों कैल्शियम और विटामिन डी थ्री टैबलेट शरीर में होने वाले कैल्शियम की कमी को दूर करने का कार्य करती है। साथ ही हमारे शरीर के लिए यहाँ काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। यहाँ हमारे शरीर में हुई हड्डियों की कमजोरी को दूर कर उसे मजबूत बनाने का कार्य करती है। तो चलिए एक एक कर हम इसके फ़ायदों के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों इस दवा का उपयोग विटामिन डी थ्री की कमी को दूर करने के लिए किया जाता है। कैल्शियम की कमी या हड्डियों कमज़ोर होने पर, हड्डियों का कमज़ोर होने पर इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। पुराने ऑस्टियोआर्थराइटिस में भी इस दवा का उपयोग किया जाता है। साथ ही साथ यह पोषण की कमी को दूर करने का कार्य करता है। रिकेट्स की एक प्रॉब्लम होती है दोस्तों, जिसे हिंदी में सूखा रोग भी कहते हैं, उस समस्या में भी इस दवा को दिया जाता है। साथ ही ऑस्टियोपोरोसिस नाम की एक प्रॉब्लम होती है दोस्तों, जिसमें हड्डियों का, जिसे हड्डियों का रोग भी कहा जाता है, जिसमें हड्डियों का फ्रैक्चर होने का खतरा जो है वहाँ बढ़ जाता है। अगर हम बात करें दोस्तों इस दवा के side effect के बारे में, तो नॉर्मली इसके कोई भी side effect देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन कुछ कंडीशन में आपको मुंह सूखना, दस्त, एलर्जिक रिएक्शन, उल्टी, त्वचा में इरिटेशन जैसे अगर side effect ज़्यादा देखने को मिले तो आप अपने डॉक्टर से एक बार और कंसल्ट जरूर कीजिएगा। डोसेज जो है दोस्तों इस दवा के वहाँ है एक टैबलेट प्रतिदिन आप इसका सेवन कर सकते हैं। आपको इसे कुछ खाने के बाद ही लेना चाहिए। कंटेंट्स के बारे में अगर हम देखें दोस्तों, तो इसमें जो कैल्शियम है वहाँ फाइव हंड्रेड एम जी पर होता है और जो विटामिन डी थ्री है वहाँ फाइव हंड्रेड आई यू पर होता है। दोस्तों अगर आपकी पहले से अन्य और कोई दवा चल रही हो या पहले से और कोई प्रॉब्लम हो तो उस बारे में भी आप अपने डॉक्टर को ज़रूर बताइएगा और इस मेडिसिन को लेने से पहले आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लीजिएगा। बिना अपने डॉक्टर की सलाह से इस दवा का आप सेवन ना कीजिएगा दोस्तों। और अगर आपको दवा से रिलेटेड जानकारी पसंद आई हो हमारे द्वारा दी गई, तो आप चैनल को Subscribe जरूर कर सकते हैं और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं ताकि हमारी जो हर रोज़ नई वीडियो आती है दवाई से रिलेटेड वहाँ आप तक जल्द से जल्द पहुँच सके। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।